हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है saralbhasha चैनल में। अभी तक आपने मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। देखिए, जब भी हम एक ऐसी डिजीज़ या रोग के बारे में बात करते हैं जिसके कि बहुत दूरगामी परिणाम हो सकते हैं, जिसे अगर कंट्रोल नहीं किया गया तो वो लाइफ पे भी भारी पड़ सकता है, या जो आपके लाइफस्टाइल से जुड़ा हुआ होता है, तो एक ही रोग हमारे माइंड में आता है, वो है मधुमेह या फिर डायबिटीज़। फ्रेंड्स, डायबिटीज़ के जो रोगी हैं उनको स्टार्च वाला फूड बिल्कुल नहीं खाना चाहिए या मीठा नहीं खाना चाहिए, और साथ में डॉक्टर के ने जो प्रिस्क्राइब की है दवाइयाँ वो रेगुलरली लेनी चाहिए। जितनी क्वांटिटी डॉक्टर ने बोली है, जितनी एमजी की दवाई बोली है उतना लेना ज़रूरी है। और साथ में उन्हें वॉक भी करना चाहिए, एक्सरसाइज करना चाहिए, ये सब ज़रूरी है, स्ट्रेस नहीं लेना चाहिए। लेकिन फिर भी क्या होता है फ्रेंड्स कि हम कितना भी चाहें, कभी त्यौहार आ जाते हैं, कभी हमारा जन्मदिन आता है या कोई दूसरे फंक्शंस आते हैं, शादियाँ आती है, थोड़ा-थोड़ा हमारा मन बहकने लगता है। हम मिठाइयाँ भी खा लेते हैं, चावल खा लेते हैं, आलू खा लेते हैं। स्पेशली इन तीनों चीज़ों की मनाही होती है डायबिटीज़ में। आलू नहीं खाना चाहिए ज़्यादा क्वांटिटी में, और चावल और साथ में मिठाइयाँ। तो एलोपैथिक दवाई तो आप ले ही रहे हैं, लेकिन मैं आपको कुछ घरेलू नुस्खे बताता हूँ आयुर्वेदा पे बेस्ड, अगर वो भी साथ-साथ में करेंगे। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि आयुर्वेद एलोपैथिक दवाई बंद कर देनी है, बिल्कुल नहीं करनी है। एलोपैथिक दवाई लेनी है, साथ-साथ में कुछ मैं आपको आयुर्वेदिक उपचार बताता हूँ जिनको आप स्पेशली करेंगे फेस्टिवल सीज़न में, मैरिज सीज़न में, अभी मैरिज सीज़न आने वाला है, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। पहली बात है कि जामुन, जामुन के बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है डायबिटीज़ पर। तो अगर आपको जामुन कहीं मिल जाए तो उसे ख़रीद लेना चाहिए और उसका सेवन करें। और जामुन जब आप सेवन कर लेंगे, उसकी जो गुठली होती है उसे फेंकिए मत, उसे सुखा लेना है, उसका पाउडर बना लेना है और सुबह के समय जो है थोड़ा सा वो आपको सेवन करना है और पानी के साथ में खाली पेट, उससे काफ़ी फ़ायदा होगा। सही बता रहा हूँ, जामुन में तो फ़ायदा है ही, जामुन सुपर फूड है, सुपर फ्रूट है रादर। क्यों सुपर फ्रूट है? क्योंकि इसकी गुठली भी इतने काम की है, है ना फ्रेंड्स। तो जामुन पे ध्यान दीजिए, कहीं मिल जाए तो मिस आउट नहीं करना है। और अगर पतंजलि में जाएंगे स्टोर्स पे तो आपको वहाँ पे जामुन का भी जूस मिल जाएगा, अपोलो में भी मिलता है ऐसे, और भी जगह मिल जाएगा आपको, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। दूसरी बात है कि जो आपको ध्यान रखना है कि मेथी दाना, मेथी के जो सीड्स होते हैं उसका बहुत ही इम्पोर्टेंस है। अगर रात को आप मेथी के सीड्स भिगा दें और सुबह उसे चबा चबा कर खाएंगे पानी के साथ खाली पेट, बहुत ही लाभ करेगा। आपको पता है कि आज आपको मिठाई खानी है या आपको चावल खाना है, पुलाव का आनंद लेना है, फेस्टिवल है, आपका बर्थडे है, मैरिज में जाना है, तो सुबह उठकर रात से तैयारी कर लीजिए, मेथी थोड़ा भिगो दीजिए और रेगुलरली करें तो सोने पे सुहागा है। पर लोग कर नहीं पाते हैं, पर फिर भी करें तो भी अच्छा रहेगा। अच्छा, अंजीर के पत्तों का बड़ा इम्पोर्टेंस है, तो अब ये मिलना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर किसी को मिल जाए तो आप ज़रा पता लगाइएगा आपके एरिया में, नॉर्थ इंडिया में तो मिलेगा, नॉर्थ ईस्ट में मिल सकता है और पहाड़ी इलाकों में मिल जाएगा ये आसानी से। शायद उत्तर प्रदेश के भी कुछ पार्ट्स में मिल जाए, बिहार में मिल सकता है, मध्य प्रदेश में भी मिल जाए। लेकिन अंजीर के पत्ते अगर आपको मिल जाएं तो इन्हें सुबह आपको चबा कर खाना है पानी के साथ। और आप चबा के नहीं खा पा रहे हैं रॉ, तो थोड़ा सा बॉईल कर लेना है, फिर आप खाएंगे उसको तो आप देखेंगे शुगर लेवल एकदम नीचे आ जाएगा आपका। तो ये काफ़ी कारगर रहेगा आपके लिए अंजीर के पत्ते। और एक और बात है कि लहसुन को हमें बहुत हल्के में नहीं आपना, मापना चाहिए या आंकना चाहिए। लहसुन आप जानते हैं कि ब्लड प्रेशर के लिए तो रामबाण है, लेकिन डायबिटीज़ के लिए भी बहुत अच्छा माना गया है। और उसकी क्या विधि है कि आपको रात को दो तीन कलियां, ज़्यादा नहीं, दो तीन कलियां लहसुन आप भिगो के रख दीजिए रात को, और सुबह उसे चबा चबा कर खाना है। और अगर चबा के आप नहीं खा पा रहे तो उसे गटक लेना है पानी से। रामदेव जी ने भी ये उपचार अपने वीडियोस में बताया हुआ है और मैंने उनका इंटरव्यू भी पढ़ा था न्यूज़पेपर्स में। रामदेव जी कह रहे हैं, योगाचार्य रामदेव, तो ये बात हम हल्के में नहीं ले सकते। उन्होंने कहा है कि लहसुन में बहुत ही गुण है, लहसुन लहसुन जो भी कहते हैं आप, तो उसको आप ज़रूर उसका प्रयोग करें और डायबिटीज़ को कम कर दीजिए। धीरे धीरे डायबिटीज़ कम होती जाएगी तो हो सकता है कि एलोपैथिक दवाई की जो पावर आप दवाई ले रहे हैं वो भी कम हो जाए, आपको 500 से 250 ग्राम हो जाए और भी कम हो जाए। फिर एक ऐसा समय आ जाएगा कि जो आपको डायबिटीज़ में दवाई लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी और फिर आप जो है मधुनाशिनी वगैरह पतंजलि का आप यूज़ कर सकते हैं और उसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स भी नहीं है। नहीं तो दवाई अपन जो लेते हैं इसकी एलोपैथिक दवाई, वो ज़रूरी तो है ही, लेकिन उसके साइड इफ़ेक्ट्स बहुत रहते हैं। तो मधुनाशिनी आती है इसमें पतंजलि में, उसको आप ट्राई कर सकते हैं, साथ साथ में ट्राई कर सकते हैं कि एक टाइम एलोपैथिक लिया है पर डॉक्टर से आप ज़रूर संपर्क कर लें, उनका सजेशन भी ले लीजिए, ठीक है। लेकिन Madhunashini really works very well, अच्छा है वो। तो आपको फ्रेंड्स याद रखना है कि अगर फेस्टिवल सीज़न आ रहा है और मैरिज फंक्शंस आ रहे हैं, आपका बर्थडे आ रहा है, आपको मिठाई उड़ानी है, मतलब खानी है, दावत उड़ानी है, तो फिर आप इन चीज़ों का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें मैंने बताया लहसुन है मेनली, मेथी दाना है और जामुन है। ये सब आप प्रयोग करें तो काफ़ी आपको फ़ायदा मिल सकता है इससे। अंजीर के पत्ते अगर मिल जाएं तो उनका प्रयोग करिए, ठीक है। देखिए दो एफ बिल्कुल भी नहीं करना है अब अगर आपको डायबिटीज़ है। एक तो होता है फास्टिंग और दूसरा है फीस्टिंग। फास्टिंग मतलब कि उपवास। अगर आप खाली पेट रहेंगे, उपवास में रहेंगे तो शुगर लेवल एकदम बढ़ जाता है, एकदम टॉप अप कर जाएगा। और फीस्टिंग करेंगे मतलब दावत उड़ाएंगे तो ये गलत है। ऐसा कहा गया है हमारे धर्म में कि अति सर्वत्र वर्जयेत, तो अति न करें, थोड़ा थोड़ा सब कुछ खाएं और जिस दिन आप खाएं उस दिन ये आयुर्वेदिक उपचार जरूर कर लें। आज आपको समझो समोसा खाना है, आपकी इच्छा है, उसमें आलू रहता है, या समझो आपको गुलाब जामुन उड़ाना है तो भी आप खा सकते हैं, लेकिन आपको डायबिटीज़ है फिर भी खा सकते हैं, लेकिन आपको फिर सुबह मेथी दाना खा लो और रेगुलरली आप खाओ। मैं तो कह रहा हूँ कि ये जो मैंने उपचार बताया रेगुलरली आप करके देख लो और साथ में थोड़ी वॉकिंग करो, एक्सरसाइज करो, योगा करो, और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, बड़ी प्रॉब्लम है ही नहीं है। लेकिन इसको अगर आप अनट्रीटेड रखेंगे और सोचेंगे कि नहीं अभी नहीं करूँगा, बाद में करते हैं, बाद में करते हैं, बाद में करते करते कहीं फ्रेंड्स देर ना हो जाए, है ना ये बात, क्योंकि इसका किडनीज, हार्ट पे बहुत ही गहरा असर होता है, ये बहुत घातक सिद्ध होता है लॉन्ग टर्म में अगर इसको निगलेक्ट किया जाए, ठीक है। मॉनिटर करते रहे कितना शुगर है, उसको करना बहुत ज़रूरी है। आजकल तो मशीन्स भी आ गई मॉनिटर करने के लिए। तो जो भी इन्फॉर्मेशन मैंने दी है आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो, अगर आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो में एक नए उपचार के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।